हेलो गाइस, तो पाँच मिनट के अंदर पूरा infrastructure का चैप्टर यहाँ पर रिवाइज कर लो। आपको पहले बताऊंगा इसके चैप्टर के अंदर कंटेंट क्या क्या है, तो आपको पता लगेगा आ, कि किस तरीके से हमें इस चैप्टर को करना भी है। तो आपके लिए अच्छी बात यह है कि मैं आपको इस पाँच मिनट के अंदर, मतलब आसानी से, ऐसा नहीं कि जल्दी जल्दी लगातार लगातार बोलता जाऊंगा, आपके हिसाब से काम होगा बढ़िया तरीके से। आपको infrastructure का मीनिंग, उसकी टाइप्स, उसकी इंपॉर्टेंस और हेल्थ infrastructure के बारे में बता दूंगा और ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। यही इसका कंटेंट है। आपको पता है क्या, हमारे देश को तरक्की करने के लिए काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है। जब हमारे देश की तरक्की की बात होती है तो बात होती है हमारे देश के जीडीपी की। जब जीडीपी बढ़ता है तो देश की तरक्की होती है, ऐसा बोला जाता है। जीडीपी को बढ़ाने के लिए हमारे देश में बहुत सारी फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज और कंपनीज होनी चाहिए। ये कंपनियां तब अच्छे तरीके से चलेगी जब इनके पास फैसिलिटी अच्छी होगी। फैसिलिटी जैसे कि मान लो बिजली टाइम पर इनको मिल रही होगी, पानी की सुविधा होगी, अच्छा रोड का नेटवर्क होगा, ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज होंगी, इनका इंटरनेट अच्छे से चलेगा, फोन अच्छे से चलेगा। तो दोस्तों इनके पास जो पढ़े लिखे बंदे होंगे, एजुकेशन वाले, ठीक है, तब ये अच्छे से चलेंगी, तब देश की तरक्की होगी। बस इन सब फैसिलिटीज को ही बोलते हैं infrastructure. डेफिनेशन यहाँ पर क्लियर होती है और देखो लिखी भी है infrastructure की definition. Infrastructure means the combination of basic facilities which are necessary for the development of a nation. Nation यानी कंट्री की बात हो रही है, आप यहाँ पर कंट्री भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये infrastructure की जो फैसिलिटीज है ये हमारी पर्सनल ह्यूमन डेवलपमेंट को भी बढ़ाती है, यानी हम एजुकेटेड होंगे तो हमारी पर्सनल डेवलपमेंट भी बढ़ रही है, ठीक है। और अगर रोड जैसी अच्छी फैसिलिटीज अवेलेबल होंगी, कंपनीज फैक्ट्रीज अच्छी होंगी, तो हमारे देश में प्रोडक्शन बढ़ेगा, तो देश का जीडीपी भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों जो चीजें, जो फैसिलिटीज देश के इकोनॉमिक एडवांटेज के लिए होती हैं, यानी जीडीपी और नेशनल इनकम को बढ़ाने के लिए होती है, उन फैसिलिटीज को बोलते हैं इकोनॉमिक infrastructure. और जो हमारी पर्सनल ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए होती है उनको बोलते हैं सोशल infrastructure. अब जो सोशल infrastructure है ये पहले इंसान की क्वालिटी बढ़ाएगा, फिर यही इंसान कंपनी में काम करके कंपनी का प्रोडक्शन और ज्यादा बढ़ा देंगे। तो देश की तरक्की में इनडायरेक्टली इनका हाथ भी होता है और देश की तरक्की में डायरेक्टली इनका हाथ भी होता है। तो infrastructure को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक होता है इकोनॉमिक infrastructure, जिसकी डेफिनेशन आपके सामने लिखी है। Economic infrastructure is the combination of basic facilities which is helpful in the economic development of an economy and business. ये बिजनेस चाहे मत लिखना, कोई दिक्कत नहीं है, ये डेफिनेशन आसान बन जाएगी। इसके एग्जाम्पल अगर आप चाहो तो एग्जाम्पल आप बन सकते हो, बन, बन भी सकते हो और पढ़ भी सकते हो, ठीक है। टेलीकम्युनिकेशन फैसिलिटीज, इलेक्ट्रिसिटी की, ट्रांसपोर्टेशन की, एनर्जी की। और वैसे एनर्जी का पूरा टॉपिक जो है infrastructure वाले चैप्टर से जो आपकी बुक में गिवन है वो सब डिलेटेड है, आपको पता होना चाहिए। पावर वगैरह सब डिलेटेड है, आपको सिर्फ हेल्थ पढ़ना है। तो दूसरा infrastructure सोशल infrastructure होता है, इसकी डेफिनेशन पढ़ोगे तो it is the combination of basic facilities which are necessary for human development, इंसान की तरक्की के लिए। तो हॉस्पिटल होने चाहिए, वो हेल्थ को देखेंगे इंसान की, एजुकेशन हो, कॉलेज स्कूल वगैरह, यानी इंसान की पढ़ाई लिखाई को देखेंगे और रहने के लिए घर वगैरह भी इंसान के अपने डेवलपमेंट को दर्शाता है। तो दूसरे तरीके का ये infrastructure है। इन दोनों के बीच में पेपर में डिफरेंस भी आ सकता है और ये infrastructure में दोनों में रिलेशन है, ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, यानी एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते, ठीक है। तो ये स्टफ आपके सामने है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर दोस्तों इन दोनों के बीच में डिफरेंस आपके सामने जैसा मैंने बोला है वैसा ही लिखा है, इसका डिफरेंस याद कर लेना। आगे बढ़ेंगे infrastructure की इंपॉर्टेंस पे। ये infrastructure फैसिलिटीज हमारे देश में होंगी तो हमारे देश को बहुत सारे फायदे होंगे। फायदे क्या क्या होंगे एक बार देख लो। एग्रीकल्चर इरिगेशन की वजह से डेवलप करेगा, पावर सोर्सेज और एनर्जी की वजह से इंडस्ट्री डेवलप करेगी, मार्केट का साइज टोटल बढ़ने लग जाएगा, गांव और शहर कनेक्ट हो जाएंगे, लोगों को नौकरियां मिलेंगी, बाहर के देश इन्वेस्ट करेंगे क्योंकि अच्छी फैसिलिटीज हमारे देश में है और हमें फैसिलिटीज मिल रही है तो हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होंगी। और विदेशों से जो कंपनी आएंगी हमारे देश के लोगों को काम देंगी, जिसे बोलते हैं आउटसोर्सिंग। ये सात फायदे हैं, कोई भी पांच आप याद कर लो, एक्सप्लेनेशन के साथ आपको लिख दिए हैं यहाँ पर, ठीक है। अब मैंने बताया था, स्क्रीनशॉट ले लो, इसका पांच लिखे हैं, आप कोई भी तीन याद कर लो, यहाँ से तीन भी चल जाएंगे, तीन नंबर तक का क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों। फिर हेल्थ infrastructure में कुछ इमर्जिंग चैलेंजेस है जो आपको याद करने हैं। प्रॉब्लम चल रही है हमारे देश में कि हमारे देश का ज्यादातर हिस्सा गांव वाला है, यानी गांव में लगभग 67 टू 70% लोग रहते हैं, लेकिन 70% हॉस्पिटल गांव में नहीं है, शहर में है। तो पहली प्रॉब्लम ये है unequal distribution of health care services, ज्यादा हॉस्पिटल अनइक्वल तरीके से डिवाइडेड है, मतलब गांव में नहीं है शहर में है, शहर में लोग कम रहते हैं। Increasing privatisation of health services, health services ज्यादा प्राइवेट सेक्टर में है, प्राइवेट हॉस्पिटल ज्यादा बढ़ गए हैं देश के अंदर, जो कि बहुत सारा पैसा चार्ज करते हैं, जो कि एक नॉर्मल इंसान अफोर्ड नहीं कर सकता। उसके बाद दोस्तों सफाई का अच्छा ख्याल नहीं रखा गया और जो सरकारी अस्पताल हैं वहां पर पुअर अपकीप एंड मेंटेनेंस है, मतलब सरकारी अस्पताल सही से ख्याल नहीं रख पा रहे हैं, आए दिन हड़ताल वहां का देखने, देखने को मिलती है, मैनेजमेंट अच्छी नहीं है, दीवारों पे गुटखे की पीक थूक रखी है। ये पांच मिनट के अंदर मैंने आपको infrastructure का पूरा चैप्टर करा दिया क्वेश्चंस के साथ, प्लीज इसको याद कर लो। साथ में मेडिकल टूरिज्म बताता हूं, मेडिकल टूरिज्म का मतलब इलाज के लिए विदेश जाना होता है। तो गाइस जय हिंद, जय भारत।